A.B.P. News पर इस वक्त इस आतंग की हमले को लेकर बड़ी खबर आ रही है जम्मू कश्मीर की सरकार ने जम्मू कश्मीर विधान सभा के भीतर कहा है कि इस आतंग की हमले में सेना के दो जवान शहीद हो गए है ये बड़ी जानकारी जम्मू कश्मीर सरकार के हवाले से आ रही है चार लोग घायल है जम्मुकश्मीर सरकार का कहना है और ओपरेशन जम्मु में सुजवा को जो जानकारी रख़े गई है उसके मताबिक सेना के दो जवान आतंक्यों के इस हमले में शहीद हुए है। कर्नल रोहित सुलंगी ये जखमी हुए है आतंकियों ने जो हमला किया आज तड़ के चार बच कर पचास मिनट पर इसके अलावा हवलदार अब्दुल हमीद ये भी आतंकियों के साथ हमले में जखमी हुए है लांस नायक बहादुर सिंग भी जखमी हुए है आतंकियों के इ जखमी हुए है और इसके अलावा सुबिदार मदनलाल की जो बेटी है नेहा वो भी जखमी हुई है जमो कश्मीर सरकार ने जमो कश्मीर विधान सभाजों की चल रही है उसके भीतर ये बयान दिया है कि सेना के दो जवान शहीद हुए है और चार लोग जखमी हुए है और च ज़वान शहीद चार जखमी और क्या जानकारी आप दे सकते हैं। सिंग और नेहा नाम की जो सुगेदार मदनलाल चोधी हैं। ज़वान शहीद चार ज़वान शहीदार मदनलाल चार जानकारी आप दे सकते हैं। ज़वान शहीद चार ज़वान शहीद चार जानकारी आप दे सकते हैं। उसमें सुगेदार की बेटी नेहा भी शामिल है। जमू में सेना की कैम पर ये हमला हुआ है। आपको बता दें आतंकियों को अब खेर लिया गया है, एक जिगे कर लिया गया है सेना के जो स्पेशल कमांडोस हैं। उनको बुलाया गया है इस ओपरेशन के लिए। बड़ी खबर पर हम लगातार बने हुए हैं। ये है ABP News आपको रखे आगे।